नमस्कार दोस्तों, UdaanIAS प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। मैं हूं Anil Kumar और प्यारे दोस्तों हम डिस्कस कर रहे हैं आधुनिक भारत का इतिहास। आधुनिक भारत के इतिहास की अगर हम बात करें तो प्यारे दोस्तों हमने एक एक करके इससे पहले यूरोपीय शक्तियों को ब्रिटिशर्स ने कैसे हराया, अदर यूरोपीय पावर्स को, फिर उसके बाद पढ़ा था कि क्षेत्रीय राज्यों को कैसे जीता। अभी हम पढ़ रहे हैं दोस्तों जिन पॉलिसीज़ का यूज़ करके देसी राज्यों का विलय किया गया ब्रिटिश साम्राज्य में, उसके संदर्भ में हमने बात की थी। एक तो डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स डलहौजी द्वारा, एक लॉर्ड वेलेजली लेकर आए थे subsidiary alliance, the treaty of subsidiary alliance, या फिर इसको बोलते हैं सब्सिडियरी अलायंस सिस्टम, अर्थात सहायक संधि व्यवस्था। तो प्यारे दोस्तों सहायक संधि को हमने देखा, डलहौजी की नीतियों को देख लिया था। अब आप देखने वाले हैं यहाँ पर लॉर्ड डलहौजी, ये मेंस में क्वेश्चन आया है तो थोड़ा एक इस क्वेश्चन को देखते हैं। कई बार क्या है ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। क्या है, डलहौजी ने भारत के मानचित्र को उस गति से और पूर्णता से परिवर्तित किया जो एक सैन्य रणनीति से करना संभव नहीं था। अर्थात वो इस रणनीति की बात कर रहा है डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स से। उसके बाद इसको कई बार दूसरे तरीके से भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि डलहौजी का काल भारत में ब्रिटिश साम्राज्य के प्रसार का प्रखर दोफेरी था। That means the time period of Lord Dalhousie, it is the climax of British empire, expansion of British empire in India. Bharat में ब्रिटिश साम्राज्य के विस्तार का, प्रसार का एक प्रखर दोपहरी अर्थात क्लाइमैक्स, चरम प्रकाष्ठा थी। तो अगर इस प्रकार का ये क्वेश्चन आता है तो प्यारे दोस्तों जरा देखेंगे इंट्रोडक्शन में, देख सकते हैं आप यहाँ पर क्या लिखना होगा इंट्रोडक्शन में। देखेंगे ब्रिटिश साम्राज्य, देखेंगे ब्रिटिश साम्राज्यवादी प्रसार की प्रक्रिया जो स्टार्ट हुई थी उसको प्रारंभ किया था लॉर्ड हेस्टिंग द्वारा प्रारंभ किया था। उसको देखेंगे लॉर्ड डलहौजी के काल में वो अपनी चरम प्रकाष्ठा पर पहुँच जाती है। लॉर्ड डलहौजी ने ब्रिटिश औद्योगिक पूंजीवाद की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए यहाँ पर देख सकते हैं 48 से लेकर 56 का इनका कार्यकाल था। भारत में अनेक राज्यों का विलय किया था, ठीक है, और मानचित्र को तीव्रता से बदल दिया था, ठीक है। उसके बाद आप देख सकते हैं ब्रिटिश औद्योगिक पूंजीवाद की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए भारत में ब्रिटिश वस्तुओं का क्या होगा, बाजार के रूप में विकसित करना था। अर्थात जो औद्योगिक पूंजीवाद चल रहा था, ठीक है, उसकी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए भारत में क्या था, एक बहुत बड़ा बाजार की जरूरत थी, एक मार्केट की जरूरत थी, क्योंकि यहाँ से जो रॉ मटेरियल ले जा रहे हैं प्यारे दोस्तों, यहाँ से भारत से, और ये है यूके, तो यहाँ से क्या करेंगे, रॉ मटेरियल ले जाएँगे और फिनिश गुड्स को भारत में लाएँगे, ठीक है, बेचने के लिए। तो इसके लिए इसकी क्या करता था, पूर्ति करता था। देख सकते हैं कच्चे माल की आवश्यकता के लिए वह भारत से भारत, भारत के अधिक से अधिक क्षेत्रों का क्या करना चाहता था, भारत में विलय, और इसलिए वो प्रत्यक्ष नियंत्रण स्टेब्लिश करना चाहता था।
इसके द्वारा अगर हम बात करें तो दोस्तों इसने कौन सी, डलहौजी ने साम्राज्य विस्तार के लिए चार प्रकार के साधनों का उपयोग किया था। जस्ट मैं एक बार बता देता हूँ, युद्ध के माध्यम से साम्राज्य विस्तार, किसी से युद्ध करना पड़े तो युद्ध, कुशासन के आधार पर देसी राज्यों के पेंशन वगैरह की समाप्ति करके, ठीक है, जैसे आपका देख सकते हैं नाना नाना साहब की की थी, है ना, और जो कि आप उसके बाद देखेंगे रानी लक्ष्मीबाई वगैरह, ठीक है, इनका क्या क्या था, कुशासन के आधार पर इनका विलय। उसके बाद देखेंगे व्यापगत का सिद्धांत, यानी कि कैसे हड़प की नीति, इसके माध्यम से क्या क्या था, विलय किया था। उसके बाद देखेंगे व्यापगत के सिद्धांत के आधार पर डलहौजी ने भारतीय राज्यों को तीन श्रेणी में बांटा था, इसको हमने बात किया था, ये I think, हाँ चलिए कौन कौन से राज्य थे इसके बारे में बात करते हैं। तीन राज्यों में बांटा था जी, तीन प्रकार के राज्यों में उन्होंने बांटा था। मैं कह रहा हूँ द डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के आधार पर डलहौजी ने भारत के जो राज्य हैं उनको तीन क्लासेस में डिवाइड किया था, तीन राज्य वर्गों में बांटा था। प्रथम श्रेणी, प्रथम श्रेणी दोस्तों ऐसे राज्य जिनका निर्माण में, जिनके निर्माण में प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से ब्रिटिश गवर्नमेंट का योगदान है। मैंने बोला व्यापगत का सिद्धांत, हड़प नीति या फिर गोद निषेध नीति जिसको आप जानते हैं, उसके आधार पर डलहौजी ने भारतीय राज्यों को तीन वर्गों में बांट दिया। फर्स्ट क्लास, प्रथम श्रेणी, ऐसे राज्य जिनके फॉर्मेशन में ब्रिटिश गवर्नमेंट का योगदान रहा है डायरेक्टली और इनडायरेक्टली। क्लियर हुआ? तो इनमें क्या होगा, इनमें दोस्तों गोद प्रथा होगी, एडॉप्शन की जो ट्रेडिशन है वो कंप्लीटली प्रतिबंध था। अर्थात यहाँ पर किसी राजा का ऐसा कोई राज्य है तो उसका जो रियल सन होगा तो ठीक है, अदरवाइज वहाँ पर वो गोद नहीं ले सकता, ठीक है, और उस राज्य का सीधा क्या कर लिया जाएगा, विलय कर लिया जाएगा, ठीक है। दूसरी श्रेणी का था दोस्तों, दूसरी श्रेणी का राज्य ऐसे थे जो ब्रिटिश सरकार के अधीन होते थे, ब्रिटिश सरकार के अधीन राज्य। अर्थात ब्रिटिश सरकार के अधीन का मतलब क्या हुआ कि जो ब्रिटिश सरकार की अधीनता स्वीकार कर लें, ठीक है, डोमिनेंस को एक्सेप्ट कर लें, ठीक है, तो ऐसे लोग दोस्तों अगर उनका रियल सन नहीं है तो वो ब्रिटिश सरकार से अनुमति लेकर वो क्या कर सकते थे, गोद ले सकते थे। यानी कि यहाँ पर ब्रिटिश गवर्नमेंट की, ब्रिटिश कंपनी की अर्थात डलहौजी की अनुमति लेना अनिवार्य था अगर उनका रियल सन नहीं है, ठीक है। अच्छा, इसका मतलब मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि ये ब्रिटिश गवर्नमेंट पर निर्भर करेगा, अगर मान लो गोद लेने की अनुमति दे दी तो ठीक है कि वो उसका अगला राजा बन जाएगा, अगर नहीं दी तो उसका विलय कर लिया जाएगा। क्लियर हो गया। अच्छा, तीसरा एक और राज्य होता था श्रेणी। तीसरी श्रेणी क्या थी जरा देखेंगे, थर्ड श्रेणी देखेंगे यहाँ पर। तीसरी श्रेणी थी दोस्तों ऐसे राज्य जो स्वतंत्र थे, अर्थात ना तो वो उनका फॉर्मेशन में ब्रिटिश गवर्नमेंट का योगदान है और ना ही वो ब्रिटिश गवर्नमेंट की अधीनता डोमिनेंस को एक्सेप्ट करते हैं, वो अपने आप इंडिपेंडेंट राज्य के रूप में कार्य करते हैं। क्लियर हुआ? तो दोस्तों गोद लेने, यहाँ पर देखेंगे गोद लेने के लिए वो पूर्ण स्वतंत्र थे, ये पूर्व नहीं है, ये क्या है, पूर्ण स्वतंत्र। गोद लेने के लिए वो पूरी तरह से स्वतंत्र थे, अदालत अपना जो है वो उत्तराधिकारी चुन सकते थे। तो ये आपको ध्यान रखना है। अब बात आती है कि भाई देखो ये जो डलहौजी की व्यापगत सिद्धांत है इसका असेसमेंट देखते हैं, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स का assessment, the assessment of doctrine of lapse, व्यापगत के सिद्धांत की समीक्षा। तो देखते हैं भाई कितना ये ठीक था, कितना ये गलत था। चलिए इस तरफ देखेंगे, यहाँ पर देखेंगे व्यापगत के सिद्धांत की समीक्षा। सबसे पहली बात तो ये है कि भाई देखो देसी रियासतों को तीन श्रेणियों में विभक्त करके अंग्रेज विभक्त करना जो था वो अंग्रेजों का रियली में कोई ना तो कोई कानूनी अधिकार था, ना ही उनका नैतिक अधिकार था। क्यों? क्योंकि दोस्तों अंग्रेजों ने इनका निर्माण नहीं किया था, देसी रियासत तो पहले से थे, ठीक है। सैद्धांतिक तौर पर ये मुगलों के अधीन हुआ करते थे, देसी रियासत जो भी थी हमारे यहाँ पर, ठीक है, तो वो मुगलों के अधीन थे। तो अंग्रेजों ने ये जो वर्ग बनाया है या फिर डलहौजी ने ये विभाजन किया है, यही गलत है, ठीक है। दूसरी बात, गोद लेने की जो प्रथा है दोस्तों वो धार्मिक रूप से स्वीकृत थी भारत में, ठीक है। और दोस्तों ना केवल धार्मिक रूप से, प्राचीन प्रथा थी ये हमारे यहाँ पर, पहले से ऐसा चलता आ रहा था, ठीक है। और तो और इसको कानूनी स्वीकृति भी दी गई थी, कानून, ठीक है। इसमें क्या है दोस्तों, हस्तक्षेप करना अंग्रेजों का कोई ना तो नैतिक और ना ही कोई वैधानिक अधिकार था, अर्थात ना तो उनका कोई इथिकल और ना ही कोई लीगल राइट था उनके पास, फिर भी उन्होंने ऐसा किया, ठीक है। अगला देखेंगे, अगला पॉइंट है, इनसे देसी रियासतों को अंग्रेजों के विरुद्ध खड़ा कर दिया। दोस्तों इसने क्या किया इस काम में, जो देसी रियासत अंग्रेजी साम्राज्य के लिए एक आप कह सकते हैं बांध का काम कर रहे थे, है ना, एक प्रकार का कह सकते हैं कि बैरियर का काम कर रहे थे। किसके खिलाफ? जैसे मान लो कि ये आपका एक राज्य है अंग्रेजी, ठीक है, यहाँ पर देसी रियासत है और ये आपका राज्य है भारतीय राज्य, तो ये इनका सपोर्ट करते थे। किसका? ब्रिटिशर्स का सपोर्टर थे ये, प्लस मिलकर, ठीक है। तो एक प्रकार से इनके लिए सपोर्टर्स के रूप में काम कर रहे थे, है ना। तो अब देखेंगे तो इससे क्या होगा, अगर मान लो आप उनका ही विलय करोगे तो क्या होंगे, ये आपके दुश्मन के रूप में उभरेंगे। क्लियर हुआ? तो ये भी एक बात थी। उसके बाद अगला देखेंगे, देसी रियासतों के दोस्तों शासकों में क्या आ गया था, असंतोष आ गया। इससे क्या हुआ, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में शामिल होने के लिए प्रेरित किया। अर्थात मैं कह रहा हूँ कि जब आपने बहुत सारे देसी राजा जो थे उनकी आपने पेंशन बंद कर दी, या फिर आप देखेंगे कि गोद निषेध के आधार पर क्या किया आपने, किसी को राजा यानी कि उसके एडॉप्टेड सन को रियल सन नहीं माना, उसका विलय कर लिया। तो ये सारे के सारे लोग क्या होता है कि भाई आपके अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में लड़ने के लिए शामिल हो जाते हैं, जैसे रानी लक्ष्मीबाई होगी, ठीक है, अभी मैंने बताया तात्या टोपे हो गए, या फिर आप देखेंगे कि नाना साहब, ठीक है, मराठों में जो लास्ट मराठा था, ठीक है, बाजीराव द्वितीय का दत्तक पुत्र था, उसकी पेंशन बंद कर दी डलहौजी ने, तो वो भी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में क्या हो गया, शामिल हो गया। तो ये सारे के सारे कारण थे। तो इसका क्या असेसमेंट रहा है, मूल्यांकन क्या, तो इसके ये नेगेटिव पॉइंट्स थे, ठीक है, तो आप देख सकते हैं। उसके बाद हम आगे देखेंगे। देखो भाई, अब हम जो जो देखने जा रहे हैं ये है इकोनॉमिक पॉलिसी, ठीक है। इकोनॉमिक यहाँ पर देखेंगे economic policy of Britishers and its impacts. Britain की जो औपनिवेशिक कह सकते हैं, ठीक है, इकोनॉमिक आर्थिक नीतियाँ क्या थी इसके संदर्भ में, तो आप उपनिवेशवाद के तीन चरण थे। ब्रिटिश उपनिवेशवाद के तीन चरण हुआ करते थे। इन चरणों के क्या-क्या नाम थे, कौन सा चरण कब से कब तक चलता है, ये ऑल ओवर क्या होता है, भारतीय इतिहास को बांटा जाता है, ठीक है। तो इसको आपको समझ में आएगा कि यहाँ पर क्या चल रहा है, यहाँ पर इनकी क्या डिमांड है, ठीक है। तो तीन चरणों में है, ठीक है, पहला चरण, दूसरा चरण और तीसरा चरण। उपनिवेशवाद अर्थात दोस्तों कॉलोनियलिज्म के ब्रिटिश का जो उपनिवेशवाद रहा उसके तीन फेजेस थे, ठीक है। देख लेते हैं कौन-कौन से हैं, इसको थोड़ा आप ठीक भी कर लेंगे, प्रिंटिंग मिस्टेक। यहाँ पर देखो, पहले को बोलते हैं औद्योगिक पूंजीवाद, ये वाणिज्यिक पूंजीवाद। पहले को क्या बोलेंगे, वाणिज्यिक पूंजीवाद अर्थात कॉमर्शियल कैपिटलिज्म, जो कि चलता है आपका कब से कब तक, सत्रह सौ सत्तावन से लेकर आप देखेंगे अठारह सौ तेरह तक चलेगा वाणिज्यिक पूंजीवाद। दूसरे को बोलते हैं दोस्तों औद्योगिक पूंजीवाद। औद्योगिक पूंजीवाद अठारह सौ तेरह से अठारह सौ साठ, डलहौजी का काल भी इसी में आएगा जिसकी हम बात कर रहे थे, क्योंकि वो औद्योगिक पूंजीवाद की आवश्यकताओं की पूर्ति कर रहा था। इसका अर्थ आखिर है क्या, ठीक है, इस पर बात करेंगे। और तीसरा जो है दोस्तों, इसको आप करेक्ट कर लेंगे, ये औद्योगिक ना होकर यहाँ पर जो तीसरा चरण है ये कौन सा है, वित्तीय पूंजीवाद है। वित्तीय पूंजीवाद, वित्तीय पूंजीवाद, पूंजीवाद, इसको अंग्रेजी में क्या कहेंगे, तो इसको बोलेंगे फाइनेंशियल, फाइनेंशियल कैपिटलिज्म, फाइनेंशियल कैपिटलिज्म। तो प्यारे दोस्तों एक बार फिर से देखेंगे, औद्योगिक पहले सबसे पहले आया जो उपनिवेशवाद था भारत में, उसके तीन चरण हुए, टोटल थ्री फेजेस हुए। फर्स्ट फेज को हम बोलते हैं वाणिज्यिक पूंजीवाद, अर्थात प्यारे दोस्तों कॉमर्शियल कैपिटलिज्म। दूसरे चरण को बोलते हैं औद्योगिक पूंजीवाद, इंडस्ट्रियल कैपिटलिज्म। तीसरे चरण को बोलते हैं आप वित्तीय पूंजीवाद, अर्थात फाइनेंशियल कैपिटलिज्म। इनका क्या मतलब, आखिर इनमें अंतर क्या है, ठीक है, तो ये चीज़ों को थोड़ा सा आपको समझना पड़ेगा। चलिए, वित्तीय आप देखेंगे सबसे पहले है वाणिज्यिक पूंजीवाद, अर्थात वाणिज्यिक पूंजीवाद जो कि सत्रह सौ सत्तावन बैटल ऑफ प्लासी से लेकर अठारह सौ तेरह, अठारह सौ तेरह का चार्टर एक्ट जो आया वहां तक चला। आपको पता होगा अठारह सौ तेरह के चार्टर एक्ट में कंपनी के व्यापारिक एकाधिकार जो चला रहा था, किसका, कौन सी company, British East India company के व्यापारिक एकाधिकार को समाप्त किया गया था, है ना। तो प्यारे दोस्तों मैं कह रहा हूं कि भारत में देखेंगे व्यापार पर ब्रिटिश कंपनी का एकाधिकार, इस काल में क्या हुआ, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का एकाधिकार चल रहा था, अर्थात ब्रिटेन की केवल एक कंपनी भारत के साथ व्यापार करती थी, इसको बोलते हैं ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का भारत के साथ एकाधिकार, मोनोपोली चल रहा है, trade monopoly of trade monopoly, ठीक है, of British East India Company in India in this period, ठीक है। अर्थात इसका मतलब क्या हुआ, भारत से दोस्तों धन का निर्गमन हो रहा था। इस काल में सबसे ज्यादा ड्रेन ऑफ वेल्थ हुआ। ड्रेन ऑफ वेल्थ का मतलब मैं कह रहा हूं विभिन्न माध्यम से प्यारे दोस्तों, विभिन्न तरीके से ये जो भारत है यहाँ से और ये इंग्लैंड है, यहाँ से विभिन्न तरीके से क्या ले जाया गया, भारत का पैसा ले जाया गया विभिन्न माध्यम से। जैसे आप देख सकते हैं कि ये सैलरी लेंगे, ठीक है, तो भी भारतीयों से लेंगे, गिफ्ट लेंगे, रिश्वत लेंगे, विभिन्न तरीकों से क्या कर रहे हैं, भारत के पैसा को कहाँ ले जा रहे हैं, आपके इंग्लैंड में ले जा रहे हैं। तो वाणिज्यिक पूंजीवाद का मतलब आपको मुझे लग रहा है समझ में आ गया होगा, कॉमर्शियल कैपिटलिज्म, अर्थात ब्रिटिश इंडिया कंपनी एकमात्र कंपनी भारत के साथ व्यापार करेगी, यहाँ से जो व्यापार का लाभ, ठीक है, पैसा यहाँ से कमाएगी और कहाँ ले जाएगी, अधिकांश पैसा को कहाँ पर जमा कर रहे हैं, भारतीय संसाधनों को वहां पर ले जा रहे हैं, ठीक है, यूरोप में यानी कि ब्रिटेन में। दूसरा जो चरण आया दोस्तों, इसको हम बोलते हैं औद्योगिक पूंजीवाद, ठीक है, इंडस्ट्रियल कैपिटलिज्म। कब से कब तक चला, 1813 से दोस्तों ये स्टार्ट हुआ और 1800 आप देख सकते हैं 60 तक चला, अर्थात डलहौजी के काल तक। पहली बात तो दोस्तों कंपनी का जो एकाधिकार था, मोनोपोली, वो समाप्त कर दी गई। ऐसा क्यों हुआ, ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि अठारह सौ ये इस पीरियड में क्या हुआ, इंग्लैंड जो है दोस्तों वहाँ पर आ गई औद्योगिक क्रांति। क्या आ गया? Industrial revolution. और इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन का मतलब है बहुत बड़े स्तर पर मशीनरी बनाई गई वहाँ पर। अब मशीनरी बनाई गई तो दोस्तों भारत से ये लोग क्या ले जाएँगे? रॉ मटेरियल। क्या ले जाएँगे? रॉ मटेरियल, ठीक है। यहाँ से ये लोग रॉ मटेरियल ले जाएँगे और वहाँ से क्या लेकर आएँगे? तो प्यारे दोस्तों यहाँ पर लेकर आएँगे आपका, आप देख सकते हैं फिनिश गुड्स, अर्थात तैयार माल। यहाँ से कच्चा माल ले जाएँगे भारत से और तैयार माल भारत में लाकर बेचेंगे। तो प्यारे दोस्तों अब मैं कह रहा हूँ कि कंपनी का, इसमें देखो पहला पॉइंट लिखा हुआ कंपनी के एकाधिकार की समाप्त। इसका मतलब ये हुआ कि अब भारत के साथ केवल ब्रिटिश इंडिया कंपनी ही व्यापार नहीं करेगी, मुक्त व्यापार की नीति, यानी कि जो भी ब्रिटेन की कंपनी आएगी यहाँ पर कोई टैक्स नहीं लगेगा भारत में आने पर, मुक्त व्यापार, आओ व्यापार करो जाओ, आओ व्यापार करो जाओ। क्योंकि क्या करना है दोस्तों, रॉ मटेरियल यहाँ से ले जाएँगी, ब्रिटेन की अन्य कंपनियाँ भी यहाँ भारत के साथ व्यापार करेंगी, जितनी ज़्यादा कंपनियाँ आएँगी, ठीक है, वो व्यापार कर सकती हैं। यहाँ से क्या करेंगी, कच्चा माल लेकर जाएँगी, जैसे मान लो कॉटन, ठीक है, कॉटन लेके जाएँगी और जींस बना के लाएँगी। तो क्या हुआ, रॉ मटेरियल। इसीलिए मैंने बोला था कि औद्योगिक पूंजीवाद की पूर्ति करना था, इसी वजह से भारत के अधिक से अधिक क्षेत्र को जीतना चाहता था। कौन जीतना चाहता था प्यारे दोस्तों? डलहौजी। तो मैंने बताया वो औद्योगिक पूंजीवाद की पूर्ति का मतलब क्या हुआ, कच्चे माल की पूर्ति। अब कच्चे माल की पूर्ति कब करोगे? जब तुम्हारे अधीन ज़्यादा से ज़्यादा क्षेत्र होगा भारत का। क्लियर हो गया, ठीक है। और तैयार माल को कहाँ बेचोगे? क्योंकि भारत से बड़ा कोई बाजार है नहीं, भारत में बहुत सारे लोग रहते हैं, उनको चीज़ें भी चाहिए। तो प्यारे दोस्तों आपका फिनिश गुड्स अर्थात तैयार माल को यहाँ पर बेचेंगे ये लोग इस काल में। आगे देखेंगे, अब आता है तीसरा काल दोस्तों, इसको बोलते हैं वित्तीय पूंजीवाद। अब ये लोग क्या कर रहे हैं, आप ध्यान से सुनो, ये ब्रिटेन है और ये इंडिया है। इस बार कुछ और चीज कर रहे हैं, इस बार कर रहे हैं दोस्तों, जो इन्होंने अभी तक पैसा कमाया, ठीक है, उसको अब भारत में ही निवेश कर रहे हैं। जैसे मान लो रेलवे का विकास करेंगे, ठीक है, अब ये हमारा कल्याण नहीं कर रहे हैं, ध्यान रखना, भारत में निवेश करेंगे, ठीक है। लेकिन प्यारे दोस्त इसका मतलब है, जैसे मान लो रेलवे का, रेलवे की पटरी बिछ-, बिछा दी इन्होंने, ठीक है, रेलवे का विकास किया जा रहा है, तो ये भारतीय पूंजी को भारत में ही, जो भारत से इन्होंने पूंजी कमाई है, भारत में ही उसको निवेश कर रहे हैं और उससे कई गुना लाभ उठा रहे हैं। अब क्या कर रहे हैं, कई गुना लाभ, ठीक है। जैसे मान लो रेलवे अब यहाँ पर होगा, अब क्या होगा कि यहीं पर सामान बनाएँगे और देश के, भारत के कोने-कोने में सामान क्या करेंगे, अपना बेचेंगे। तो समझ में आया, ये था वित्तीय पूंजीवाद, अर्थात भारत से जो कमाया हुआ पैसा है आप भारत में ही निवेश कर रहे हो और कई गुना लाभ कमा रहे हो, विभिन्न जगह पर भारत में निवेश कर रहे हो, ठीक है, संपत्ति को बढ़ा रहे हो। क्या कर रहे हो देखो, ब्रिटिश पूंजी का भारत में, जो ब्रिटेन की पूंजी है, यानी कुल मिला के वैसे तो भारत से ही कमाई है, निवेश करके अधिक से अधिक लाभ कमाना, ठीक है। ये क्या कर रहे हैं, अधिक से अधिक लाभ कमाओगे तो क्या ये क्या कहलाएगा, वित्तीय पूंजीवाद, वित्तीय पूंजीवाद, पूंजीवाद। तो मुझे लग रहा है आपको समझ में आ गया होगा। पहले में क्या है, ये जो वाणिज्यिक पूंजीवाद में क्या करेंगे प्यारे दोस्तों, केवल और केवल व्यापार पर फोकस करेंगे और मोनोपोली चलेगी ब्रिटिश इंडिया कंपनी की। इस तरफ मोनोपोली खत्म हो जाएगी, सारे कंपनियाँ भारत की मतलब ब्रिटेन की भारत में व्यापार करने के लिए आएंगी। यहाँ पर क्या करेंगे, जो पूंजी है वो भारत में ही निवेश करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा लाभ कमाएंगे। चलिए, मुझे लगा ये पॉइंट आपको समझ में आ गया हो। इससे संबंधित एक दो कॉन्सेप्ट और हैं जो कि आपको समझने चाहिए। जैसे मान लो संबंधित रिलेटेड कॉन्सेप्ट उपनिवेशवाद क्या है दोस्तों, एक ये एक आर्थिक प्रक्रिया है, ये it is a economic process. क्या होता है इसमें, एक देश दूसरे देश दूसरे देश अथवा क्षेत्र पर आंशिक यथार्थ पूर्ण रूप से क्या करता है, राज स्थापित कर देता है ताकि वह देश के औद्योगिक संसाधनों का दोहन पेरेंट कंट्री के विकास के लिए कर सके। मैं कह रहा हूं कि जैसे मान लो भारत एक कॉलोनी है, ठीक है ना, तो दोस्तों इसके जो आपके औद्योगिक संसाधन हैं अर्थात इसके इंडस्ट्रियल रिसोर्सेज जो हैं, इंडस्ट्रियल रिसोर्सेज, इनका उपयोग अपने लिए करता है पेरेंट कंपनी, पेरेंट कंपनी जिसकी हम कॉलोनी होते हैं। तो क्या होता है, इस पर पॉलिटिकल कंट्रोल स्टेब्लिश करता है। मैं कह रहा हूँ अर्थात इसमें होता क्या है, पेरेंट कंट्री आपका, ठीक है, कॉलोनी पर क्या करता है, पॉलिटिकल कंट्रोल स्टेब्लिश करता है और कि किस लिए करता है, ताकि वो आर्थिक संसाधनों पर कब्जा जमा सके। तो इसको ही बोलते हैं, आप कह सकते हैं, कह इसको आप उपनिवेशवाद के नाम से जानते हैं। क्या बोलते हैं, उपनिवेशवाद, ठीक है। चलिए, इकोनॉमिक डोमिनेंस है ना, इकोनॉमिक डोमिनेंस ये आप कह सकते हैं पॉलिटिकल कंट्रोल स्टेब्लिश करोगे, लेकिन किस पे, औद्योगिक संसाधनों पर कब्जा करने के लिए। ये साम्राज्यवाद की दोस्तों एक आरंभिक अवस्था होती है, साम्राज्यवाद की आरंभिक अवस्था। अब आता है भाई साम्राज्यवाद, थोड़ा सा अगला है, ठीक है, ये थोड़ा सा एक आगे बढ़ के कदम है। साम्राज्यवाद में क्या दोस्तों, ये एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें एक देश दूसरे देश पर संपूर्ण आधिपत्य स्थापित कर देता है, पूरे देश को कब्जा लेता है, यानी कि आर्थिक कंट्रोल के साथ साथ दोस्तों मानवीय संसाधनों पर भी नियंत्रण, सारी चीज़ों पर कंट्रोल, ठीक है, प्रशासन पर नियंत्रण के माध्यम से आर्थिक नियंत्रण के साथ साथ दूसरे देश के देख सकते हैं आप शैक्षणिक शोषण, सामाजिक शोषण करते हैं, सांस्कृतिक शोषण भी करते हैं। इसमें सारी की सारी चीज़ें, अर्थात ये एक परिपक्व प्रक्रिया है, ये एक लास्ट स्टेज है, ठीक है। इसमें क्या होता है दोस्तों, आधिक्य, यहाँ पर देख सकते हैं आप, इसमें आर्थिक प्रभुत्व के साथ साथ शैक्षणिक शिक्षा पर भी, है ना, सामाजिक, सांस्कृतिक और दोस्तों मनोवैज्ञानिक प्रभुत्व भी स्टेब्लिश कर दिया जाता है, ताकि औपनिवेशिक लाभ तक दोस्तों मातृ देश के लिए बनाए जा सकें। कुल मिला के जो है इसको लाभदायक बनाया जाए, किसके लिए? मातृ देश के लिए, ठीक है। तो ये है आपका। इसके बाद पूंजीवाद क्या होता है इसको भी देख लेंगे। तो प्यारे दोस्तों पूंजीवाद क्या है? एक आर्थिक क्रिया जिसमें क्या है, आर्थिक व्यवस्था है जिसमें आर्थिक गतिविधियों का संचालन बेहतर तरीके से लेसेस फेयर मुक्त व्यापार के सिद्धांत पर किया जाता है, ठीक है। तो कह सकते हैं, देख, देख सकते हैं आप, सरकार को आर्थिक गतिविधियों में हस्तक्षेप करने का अधिकार नहीं होता, अर्थात इसमें इकोनॉमिक फ्रीडम की बात की जाती है कैपिटलिज्म में, ठीक है, इकोनॉमिक फ्रीडम, ठीक है। और यहाँ पर क्या है, बाजार डिमांड और सप्लाई के आधार पर चलता है। सभी चीज़ों का जो प्राइस निर्धारण है वो स्वयं क्या होता है, राज्य हस्तक्षेप नहीं करता, स्वयं ही होता है। पूंजीवाद इसका उल्टा है। पूंजीवाद में यानी कि पूंजीवाद में ऐसा होता है, समाजवाद इसका उल्टा है। समाजवाद जो कि रसिया वगैरह में, चाइना वगैरह में हुआ था, तो वहाँ पर जितने भी संसाधन हैं, वस्तुओं के प्राइस वगैरह, यानी कि जो वस्तुओं और सेवाएँ होती हैं उनकी प्राइस सभी का डिसाइड जो करता है दोस्तों, वो कौन करता है? सरकार करता है। लेकिन इसका मतलब क्या है, वहाँ पर आपको आर्थिक स्वतंत्रता नहीं मिलती, वहाँ पर समानता पर फोकस किया जाता है। तो प्यारे दोस्तों ये मैंने आपको बताया समान, यहाँ पर देखेंगे पूंजीवाद के बारे में हमने बात की, ठीक है। इसके बाद हमने साम्राज्यवाद, साम्राज्यवाद दोस्तों पूंजीवाद का क्या है, फाइनल स्टेज होता है, इसके बारे में बात की। किसका? साम्राज्यवाद उपनिवेशवाद का फाइनल स्टेज होता है। उपनिवेशवाद हो गया, ये मैं बता चुका हूँ क्या होता है। आर्थिक कंट्रोल एक प्रक्रिया है जिसमें क्या होता है, आंशिक रूप से कर सकते हैं या पूरी तरह कंट्रोल कर सकते हैं। किस पर कंट्रोल किया जाता है? औद्योगिक संसाधनों पर। किसके पर? कॉलोनी पर। ये मैंने आपको बताया। तो प्यारे दोस्तों ये बहुत ज़रूरी है, आपको इसके बारे में पता रहे। खैर मुझे लग रहा है यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा, क्योंकि आगे जब हम इतिहास पढ़ेंगे तो वो बहुत ही ईजी हो जाएगा आपको पढ़ना है, इससे आगे समझ में भी आएगा। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में। अगर वीडियो अच्छा लगा हो दोस्तों, प्यारे दोस्तों, तो आपको अपने दोस्तों को, सभी दोस्तों को अपने ग्रुप में शेयर करिए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक वीडियो जा सके, ताकि हमें एक उत्साह मिल सके वीडियो बनाने के लिए। तो ठीक है दोस्तों, thank you, धन्यवाद। लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत धन्यवाद।